नमश्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल सोशल चुगली में आज एक और दिल को छूलेने वाली कहानी लेकर आपके सामने प्रस्तों आओं रिष्टे हमेशा एक दूसरे की मदद से ही मजबूत होते हैं हमारा समाज क्या है? हम समाज में क्यूं है? हमारे दोस्त, भाई, स्टेदार, माता, पिता, सब मौजूद है और हर कोई एक दूसरे की किसी रूप में मदद कर रहा है और मदद करना इंसान का सबसे बड़ा धर्म है यदि आप कोई भी धर्म का काम करना चाहते हैं तो आप किसी की मदद करते हैं दान करते हैं पुन्य करते हैं परन्तु कभी कभी हम जाने अन जाने में भी किसी की मदद ऐसे ही कर देते हैं मन में आया और आपने दूसरे की मदद कर दी ये कहानी एक ऐसे ही इनसान की है जिसने जाने अन जाने में किसी की मदद की थी और वो ऐसान जब वह मुश्किल में था तब उसके पास लौट कर आया ये एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसने अपने आफिस में एक टिफिन वाली की मदद की थी कहानी की शुरुवात से ही मैं आपसे एक बात कह देना चाहता हूँ यदि आपको ये कहानी अच्छी लगे तो लाइक, शेर, कमेंट करना ना भूने और हाँ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना क्योंकि आप में से बहुत से लोग मेरी इस वीडियो को देखते तो हैं प्रन्तु लाइक, शेर और कमेंट नहीं करते और प्लीज इसकी हमें बहुत जरूरत है इस मदद से हम मजबूत होते हैं हमारा रिष्टा मजबूत होता है तो प्लीज लाइक, शेर, कमेंट करना ना भूलें चलिए अब कहानी स्टार्ट करते हैं एक लड़की एक आफिस में काम क्या करती थी वहे रोज टिफिन सर्विस से खाना लिया करती थी तो एक दिन वो टिफिन सर्विस वाली आंटी उसको टिफिन देने आती है तो वहे उस आंटी को मना कर देती हैं कि आंटी जी अब आप मेरे लिए टिफिन मत लेकर आना वहे आंटी एकदम जुन्जला जाती है और पूछती है बेटा आप ऐसा क्यों बोल रहे हो मैं पिछले कितने सालों से आपके लिए खाना लेकर आ रही हूँ ऐसा कभी नहीं हुआ और आप तो हमेशा मेरे खाने की तारीफ करते हैं क्या कोई कंप्लेंट आई है या कोई सिकायत आई है या आपको मेरा खाना अच्छा नहीं लगा तो आप मुझसे कहो मैं उसको दूर करूंगी और मेरा खाना लेना बंद मत करो वो केती है अँटी ऐसी कोई बात नहीं है आपको पता है मैं तो आपके खाने की मुरीद हूँ परन तो मेरी भी कुछ मजबूरी है मैं अब ये खाना आपसे नहीं ले पाँगी तो कल से आप मेरा खाना मत लेकर आना और इनफेक्ट आज जो खाना लेकर आए हो वो भी वापिस ले जाओ वह बहुत दुखी होती है और उससे पूछती है बेटा जब तक तुम मुझे कारण नहीं बताओगी मैं ये खाना वापिस नहीं लेकर जाओगी तो मैं मुझे कारण बताना ही होगा अब वह लड़की विवश होकर उस टिफिन वाली राइंटी को अपनी कहानी बताती है कि उसका एक हस्बेंट है जिसकी नौकरी छूट गई है और पिछले कुछ महीनों से वह घर पर ही बैठा है और नौकरी की तलाश में रोज निकलता है परंतों से नौकरी नहीं मिलती अब उनके खर्चे धीरे धीरे बढ़ रहे हैं उनकी बच्चों की फीस उनका खाना, रहना, सेहना तो वो पूरा बढ़न उस लड़की प्यारा है तो वह छोटे छोटे खर्चों में कटौती करकर अब पैसा जोडने की सोच रही थी तो उसे लगा अगर मैं टिफिन लेना वे बंद कर दूँगी तो इसके भी कुछ पैसे मेरे रोज के बच जाएंगे अब यह बात सुनकर टिफिन वाली आंटी सोचती है बस, इतनी सी बात अरे मैम, आप तो वो हैं जिनों ने जब मेरा टिफिन यहां मैंने स्टार्ट किया था तब मेरे से कोई टिफिन नहीं लेता था सिर्फ आफ टिफिन लेते थी और आपने टिफिन लेकर मेरे खाने की इतनी तारिफ करी कि अब पूरा आफिस और साथ वाले एक दो आफिस और मेरा खाना लेते हैं तो क्या मैं आपको खाना नहीं दूँगी आपको मैं रोज खाना दूँगी और आपसे पैसे भी नहीं लूँगी अब वो लड़की इमानदार होती है और खुद गर्ज भी होती है वैं कहती है नहीं आउटी मैं आपसे खाना नहीं ले सकती क्योंकि मैं आपको पैसे नहीं दे पाऊंगी मेरी पॉकेट मेरी जेब मुझे अलाव नहीं करती कि मैं आपको पैसे दे पाऊं आउटी बोली कि बेटा मैं तुमसे पैसे नहीं मांग रही मैं कह रही हूँ कि तुम्हारा खाना आएगा तो आएगा तुमने मेरे ऐसे समय में मदद किये है क्या मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकती तो अब वह लड़की शर्मिन्दा हो जाती है करती है नई आण्टी मैं बिना पैसो के आपसे खाना नहीं लोगी सारे ओफिस वाले बोल परते हैं कि हाँ क्यों नहीं और अगर आप चाहें तो आपके खाने का पैसा हम दे सकते हैं वो लड़की बोलते हैं नहीं नहीं कोई बात नहीं ठीक है आंटी जी आप कल से मेरा खाना ले आना हो जैसे ही वो आंटी जाती है सारे ओफिस वाले उस लड मिलती है कि जितना आप एक दूसरे की मदद करेंगे एक दूसरे की परिशानी में एक दूसरे के साथ खड़े होंगे उतना आपका बॉंड मजबूत होगा उतना आपका रिष्टा मजबूत होगा और रिष्टों की मजबूती से ही हम समाज में आगे बढ़ सकते हैं जितने आपके रिष्टे मजबूत होंगे, उतना आप मुश्किल परिष्थिती में खुद को स्टेबल पाओगे, एक जुट पाओगे और खड़ा पाओगे, आप देखो कि जब भी आप मुसीबत में होगे तो आपके पीछे दस लोग खड़े होंगे, तो कि आपने उनका मुसीब कि वो सब भी उस लड़की का सपोर्ट देने के लिए एक जुट होकर खड़े रहे, तो एक जुटता में ही ताकत है दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलना, और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, ये आपकी मेरी तरफ मदद का हाथ है, और मुझे सपोर्ट करेंगे, तो हमारा रिष्टा, हमारा बॉंड मजबूत होगा, मैं ऐसी ही प्रेड़ना दाइक कहानिया रोज इस चैनल पर लेकर आता हूँ, रोज रात को दस बजे मेरे चैनल पर एक वीडियो पोस्ट होती है, और वो वी जरूर करना, धन्यवाद